वेलकम बैक वन सेगिंड आज के स्वीडियो में बात करने वाले हैं जैपनीज के बारे बी जैसे कि आप सभी को बता है फिल वक्त का मार्केट मुवमेट बिल्कुल डाउन एक साइडवे स्ट्रक्शन में चल रहा है वीडियो को आप एंड तक जरूर देखो वीडियो बहुत साथ है बहुत कुछ आपको न्यू सिखने को मिलेंगा जैपनीज स्कैनस्टिक के बारे में और डीटिल में अगर आप इसके पर मल्टीपल पार्ट साथ है तो आपको कॉमेंट करके बताना हुआ अगर अभी तक से जैपनीज स्कैनस्टिक की डीटेल में बात करो, उसके पहले में चाहूँ कि हम nytके के बारे में आने की कोशिश करें गभाई इस्टिरी बहुत ज़दी इंपोर्टेंट है और हमको पाता तो होना चीए जैपनीज स्कैनस्टिक कहा से आईया है कि इसने इसको इन्वेंट technical tool है इसको किसने बनाया था मुहने हिसा हो भी गवाल यह को जैपानिस परसर है जो के एक जैपानिस ही चैपानिस राइश да पर उस टाइम पर जो मार्केट्ल लगेट ता जो चावबीन किया था जैपानिस कानेस्ट्री आगे ऐस एक्स्प्लेइन करूँ आपको में, कि मैं ऐसा इभी क्या ज़रूरत पड़ी थी, जो कि मुने हिसा होमा ने जैपनिस केनिस्टिक को इन्वेंड किया था, क्या इसका यूसफुल केस था, डीटिल में आगे बात करेंगे, मैं बात करूँ तो इसरिफ जैपन के हद तक काफिता यूस होता था, मताब 18th century में create होता, most of the Japanese trader are using Japanese candlestick, लेकिन हमें तो यहां पर थैंक्फुल होना चीए, स्टीफ नीशन का किनोंने Western world को और introduce किया है, basically Japanese candlestick charting techniques in other financial market, आप अगर यह सोच रहें कि यह आप सिर्फ cryptocurrency में use करेंगें, Forex में, यहां पर आप जितने भी financial market है, यह विन Cryptocurrency है, Forex है, Stocks है, Board, Oil, Silver, Equity, जितने भी financial market में, सभी में canistick pattern work करते हैं, और बहुत ज्यादा accuracy प्रावाइट करते हैं, यह basically stiff nation है, इनके अपनी एक book है, Japanese canistick charting techniques, अगर आप बहुत detail में book को पढ़ना चाहते हैं, इनके book को आप personally refer करो, और काफी अच्छे, मैं समझेंगा, writer भी रह चुके हैं, काफी detail में उन्होंने Japanese canistick को एक आसान और सवरबाशा में western world के लिए introduce किया है, तो आप अगर actual में सिखना चाहते हैं वो concept को तो इनके books को मैं चाहूँगा कि आपको पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी आर अगर नहीं time आपको पढ़ने के लिए comment box में comment करो, क्या आपको और detail में और ज्यादा canistick के ओपर वीडियोस चाहिए, तो मैं इंशारान वल टाम के ओपर आपको वीडियोस लाकर दे दूँगा, मिल नहीं आप अगर हम सबसे बिला बात करते है Japanese canistick होता क्या है, अब मैं इसको कौन सा example देता हूँ, उस time का example देता हूँ, जिस time इंवेंट हुआ था 18th century का, जैसे के जो राइस टेडर था, चावल के मार्केट के अंदर उसको यूज करते हैं, कोई भी मार्केट, कोई भी मंडी में भी जाते हो, तो वहां पर भी अलग-लग प्राइस होता है, मतलब कल का जो प्राइस होगा, जरूर नहीं है, आज भी वही प्राइस होगा, simple से चीज़ है, और एक चीज़ यह भी होती है, जो प्राइस पर मार्केट ओपन हुआ था, मतलब जो प्राइस मौनिंग में था, जरूरी नहीं है, क्या मार्केट का 6 बज़ शाम को बंद होत रखता है तो डिपेंड होता है उनके जो सप्लायर डिमांड होता है जितना होंगे बस जो भी एक्जामपल जो भी जो भी चावल है या जो भी इसको लेकर तो यहां पर क्या पता चलता है कि बिसिकल जैपैनीज के डिश्टी कुछ नहीं है स्रिफ मार्केट का प्राइस एक तो यहां पर टाइप्स ऑफ कार्ण जैपेनिज के और इन टाइप्स के अलग अलग केटेकरी अगर आप उन के इसके बारे में सीखना चाहते हो आगे के वीडियो इसमें कॉमेन बक्स में कॉमेंट जरूर करो वाई ताकि आपको उसके वारे में इंट्रड्यूस करो यहां पर सबसे बढ़ देखिंगे क्या है टाइप्स के यहां पर अवलेबल है बहुत से फोरेक्स ब्रोकर है जो कि वाइट और ब्लैक का कलर देते लस्ट रेडिंग यूगियो पर पर सब्सक्राइब हमारे बंसे जो चाहिए वह इंट्रड्यूस करें सकते हैं तो विसी लिए कलर ड़संट मैंटर पहले भी बोलाओ के कलर का जादा खेलने में में आपको अब ग्रीम तको आइड इनके करहरा आब के अच्छ बुलिश्य मतलब प्राइस ओपर जा रहा है अच्छे से याद को बेंट बहुत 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 जादा । यूज़ त'! यहां पर क्या है सबसे पहले पुलिश चैनल का देख लेते हैं यहां पर आप देखिए तो यह बुलिश कैंडल सेम ऐसा ही कैंडल बनता है प्यूंकि बहुत तो लोग क्रिप्टो करेंसे नहीं हो है विट्कॉन चाट हम सबी हम रहे ने पर हरी और राल कैंडल हमको देखने क यहां पर यहां पर आपको दिख रहा है यहां पर ओपन प्राइस याद रखे एक कैंडल स्टिक में चार इंफोमेशन मिलती है एक तो आपको ओपन प्राइस के भाई कौन से प्राइस पर मार्केट ओपर हो एक्जामपल के लिए अकर वही राइस टेडर की बात करो तो चावल का जो मार्केट था यहां पर वह क्या लिखते थे बिसीकली के भाई कौन से टाइम मतलब कितने पर मॉर्निम में जब मार्केट ओपन हो था उसका प्राइस कितना डाइस अब्लाइस करते हैं था अप जयान यहां पर अब जाये ऑप मार्केट फ्ल्क्शेशन करते हैं उसके बाद क्या हुआ मार्केट ने लो ग्रेट कितने का लो था एक्जामपल एकलिए आठ डॉलर था मतलब दस डॉलर का यहां पर ओपन प्राइस हुआ आठ डॉलर का यहां पर लो प्राइस बनाए उसके बाद क्या वह मार्केट डूरिंग दा सेशन मतलब शुबह नव वज़े मार्केट मंडी उपन होई थी, 6 बज़े ख्लोज होती है, 9 बज़े उपन होई ते कितना प्राइस था, 10 डॉलर का, और मार्केट के दारान मंडी के दारान कितना प्राइस लो गया था, ऐग्जाम्पल केले मार्केट यह चलो कि ≜ ़ाँफै था, फिर क्या हुआ है, उसके बात क्या हो Yukon Market at that high, during running market को market को कि अबकिका 500 अर्य. मार्केट का ब्राइच कि फिर 20 दोलर. मार्केट ने लो बनाया था एक्षाठ लेकिन जब 6 बजन मार्केट मेट बंद हुआ उस टेम कितना प्राइस बना था? बहुत फास बुलते हूं श्लो तरीके समझा रहा हूं जहां पर मार्केट ओपन हुआ था उसके अबव जाके मार्केट अगर क्लोस करता है दूरिंग दा सेशन जो भी टाम फ्रेम आप यूज कर रहे हूं उसको बैसकी लिखे हैंगे बुलिश कैनल स्टिक यहां पर हरा बनता है देखे सिंपल है उसी का अपोजिट क्या बनेगा जहां पर मार्केट ओपन हुआ है अगर मार्केट ओपनिंग प्राइस के बिलोग क्लोस करता है दूरिंग अट सेशन तो उसको बेसिकली कहेंगे हम बेरिश कैनल जैसे आपको यहां पर देखने को मिल रहा है जो बढ़ रहा है चट रहा है तेजी आ रही है डिक्रीजिंग मतलब गिर रहा है डाउन जा रहा है मार्केट में गिरावट आ रही है यह बेसिकली आसान तरीके से आपको मैं समझाया हूँ नहीं समझ माहिए वीडियो को दुबारा रिवाइंड और स्पेशल जो न्यूबी स आपन लो इस चार इंफोमेशन हमको मार्केट को समझने के लिए मार्केट को प्रेडिक करने के लिए मार्केट का डार्क्षिंग जाने के लिए बहुत ज़्यादा यूसफुल बनती है इसके उपर आगे डीटिल में वीडियो में बनाऊंगा और अभी हम लाइफ डार्ट आपको चेंज भी कर सकते हैं राइट क्लिक करके सेटिंग में जाकर आप यहां पर सिंबॉल में जाकर आपकी मर्दी जो कलर आपको देना है वह कलर यहां पर आप देख सकते हैं जैसे कि मैं क्या कर रहा हूँ यहां पर बुलिश को यहां पर बुलिश को यहां पर में लो यहां पर और Telos यह आप यह बीरिश मतलब प्राइस नीचे गिर रहा है नीच जा रहा है नीचे डावनफॉली को समझ में आ रहे है और यहां पर आप देखेंगे तो इसके लिए यहां पर आपको idea मिलेंगा कि यहां से market upside में जा रहा है क्यों कि अब इस candlestick को देखेंगे सुर्विखे यहां पर आपका यह candle close भूए यहां पर इसने open किया open करने पाद इसने low price create किया फिर मार्केट हाई पर गया और दूरिंग ये वन दे का चार्ट आम यूज कर रहें दूरिंग दे सच्छन मार्केट नहीं यहां पर क्लोजिग किया इसको कहते हैं कैनस्टिक इंपोर्टन कंसेप्ट है आसान भाषा में समझा दिया और वोफुली आपको समझ में आया हूँ नहीं समझ माया है तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करो नेक्स सेचन में इसको कवर करने के कोशिश करूँगा और अगर आप कैनस्टिक के ओपर डिजिटल यह तो एक बे कमेंट बॉक्स में कॉमेंट जरूर कीजिए और एक सवाल में आपके छोड़ना चाहूंगा कि बेसिकली जैपैनीज कैनस्टिक कौन से सेंचुरी में इंवेंट हुआ था यह आपको बताना है प्लस एक कैनस्टिक के अंदर हमको कितने इंफोर्मेशन कितने इंफोर्मेश पर आपके सवाल का जवाब दीजिए ताकि नेक्स सेशन में मैं जो भी मिस्ट्रेक करेंगा तो उसको सहीत है और करेक्ट कर पाऊ फिलाव वक्त में वीडियो में इतना ही तैंकियो सो मच